तो दोस्तों फिर से स्वागत करते हैं आपका हम अपने YouTube channel GS StuDy Pro में। देख लीजिए दोस्तों, झारखंड उत्पाद सिपाही के बारे में आज हम बताने वाले हैं और झारखंड उत्पाद सिपाही का जो वैकेंसी है दोस्तों वो आ चुका है। वीडियो ऑलरेडी इसका एक हमारे सूचना के रूप में चैनल पर अपलोड कर दिया गया है, आप चाहे तो उस वीडियो को भी देख सकते हैं। कुल पाँच सौ बिरासी पदों के विरुद्ध यह वैकेंसी आ चुकी है और एक जून से यह वैकेंसी जो है दोस्तों वो भराना स्टार्ट हो जाएगी। अब हम लोग इसमें देखेंगे कि कौन कौन से एलिजिबल है और उसका क्या क्या स्टेप रहेगा, इसको हम लोग डिटेल्स में इस वीडियो में देखेंगे। तो वीडियो को आखिर तक देखें, अगर अच्छी लगेगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और जितने भी एलिजिबल कैंडिडेट हैं उन तक ये वैकेंसी के लिए वीडियो को भेज दे ताकि झारखंड से कुछ बेरोजगारी कम हो सके, अगर वो इस वीडियो को देख करके थोड़े से भी मोटिवेट होते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले देख लीजिए दोस्तों उत्पाद सिपाही, ठीक है, excise_constable का यह वैकेंसी है। आ, कुछ नए कैंडिडेट के लिए बताना चाहता हूँ कि excise_constable जो होते हैं वो जो नकली सामान होते हैं उस पर लगाम कसने संबंधित विभाग विभाग है और जो भी उत्पादन करता किया जाता है, जो भी उस उत्पादन में कोई लग, आ, मिलावटी ना हो उसमें लगाम कसने से संबंधित ये विभाग है और जो भी शराब उराब होता है उसके कंट्रोलिंग करने वाला ये विभाग है। इसके बारे में डिटेल्स में मैंने एक वीडियो में बताया है कि क्या इस विभाग का काम होता है, क्या चीज़ होता है। आप उस वीडियो को भी जाके हमारे ग्रुप में सॉरी चैनल में देख सकते हैं। तो फिलहाल अभी हम लोग इसमें देखेंगे कि यह जो वैकेंसी आई हुई है इसमें आपको किस प्रकार से प्रिपेयर करना है, किस प्रकार से प्रिपरेशन करना है। सबसे पहले तो हम लोग देखेंगे इसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा, क्या इसमें आपको मिलेगा, बेनिफिट्स क्या मिलेगा, किस प्रकार से आपका ज्वाइनिंग होगा, डिटेल्स में हम लोग देखने वाले दोस्तों। तो देखिए पाँच सौ तिरासी पदों पर यह वैकेंसी आ चुकी है और वैसे कैंडिडेट जिन्होंने मैट्रिक पास कर लिया हो, ठीक है, मैट्रिक पास कर लिया हो, उन कैंडिडेट को ही यह फॉर्म भर सकते हैं। वो कैंडिडेट यानी कि जो भी मैट्रिक पास किए हैं सभी भर सकते हैं। सवाल अब आती है कि मैट्रिक पास किया हुआ कौन से स्टूडेंट इसको भर सकते हैं, ठीक है। तो ऑनलाइन आवेदन जब का जो अंतिम तिथि होगा, ठीक है, ऑनलाइन आवेदन का जो लास्ट डेट होगा वहाँ तक कम से कम आपके हाथ में सर्टिफिकेट होना चाहिए, आपका पास होना चाहिए, ठीक है, वही कैंडिडेट इसको भर सकेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट है यह वीडियो नए स्टूडेंट के लिए, ठीक है, जो नए कैंडिडेट हैं उसके लिए यह वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वो जरूर देखें जिन्होंने हाल ही में मैट्रिक पास किया हो और कंपटीशन में आ चुके हो, ठीक है। लेवल टू का यह वैकेंसी है दोस्तों, उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ हज़ार दो सौ के बीच के बीच में इसका वेतनमान रहता है, ठीक है। और age limit की अगर हम लोग बात करें, ठीक है, तो यहाँ पे सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट हो जाता है कि कौन कौन से स्टूडेंट इसको भर सकते हैं, उसका एज क्या होगा। तो देखिए मिनिमम age limit जो होगा, ठीक है, मिनिमम चाहिए वो सभी कैटेगरी के लिए, फॉर सभी कैटेगरी के लिए एक आठ दो हज़ार तेईस तक, राइट, एक आठ दो हज़ार तेईस तक आपका कम से कम अठारह साल होना चाहिए, राइट। एटीन ईयर्स अगर आपका इस डेट तक पूर जाता है और आप मैट्रिक पास हैं और बाकी जो भी शर्तें हैं इस वैकेंसी की वो उसको अगर आप फुलफिल करते हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, राइट। अब बात करते हैं हाईएस्ट जो आपका एज होगा, यानी कि मैक्सिमम जो एज होगा वो क्या होगा। तो उसके लिए रेफरेंस डेट रखा गया है एक अगस्त एक आठ दो हज़ार अठारह, ठीक है, तो 1 अगस्त 2018 तक जनरल और EWS candidate, EWS economical weaker section और जनरल कैंडिडेट के लिए 25 साल, जिनका इस डेट तक 25 साल से अधिक हो गया है वो इस फॉर्म को नहीं भर सकते हैं, राइट। फिर BC1 BC2 की जो मेल कैंडिडेट होंगे उनको 27 साल तक का समय मिल रहा है, ठीक है, वो 27 ईयर्स तक इस फॉर्म को भर सकते हैं, राइट। उसके बाद जो फीमेल कैंडिडेट होंगे, फीमेल कैंडिडेट में भी कौन कौन से, general, economical weaker section, BC1 और BC2, ये जो फीमेल कैंडिडेट होंगे इनके लिए 28 ईयर्स तक का लिमिट रखा गया है 1/8/2018 तक। SC ST के चाहे वो मेल हो या फीमेल हो, वे 30 ईयर्स तक अगर हैं इस डेट तक तो वो इस फॉर्म को भरने के लिए एलिजिबल हो सकते हैं, ठीक है, होंगे। इतना तक तो समझ गए कि वो कौन कौन से एलिजिबल होंगे, राइट। अब हम लोग देखते हैं कि इतना सब करने के बाद आप फॉर्म भर देते हैं, सब कुछ कर देते हैं। फॉर्म भरने के लिए देख लीजिए दोस्तों, आपका जो इंपॉर्टेंट डेट्स है इस वैकेंसी के लिए, तो इंपॉर्टेंट डेट्स जो आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करेंगे 1 जून 2023 से 30 जून 2023 तक का समय मिलेगा। फर्दर एक्सटेंड होगा कि नहीं इस विषय पे तो अभी कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन आपको इसी डेट तक फॉर्म भर देना है, राइट। एग्जामिनेशन फीस की अगर हम लोग बात करते हैं तो आपको एक दिन का अतिरिक्त समय मिलेगा, सॉरी दो दिन का, 2/7/2023 तक आप एग्जामिनेशन फी दे सकते हैं। फोटो अपलोड, फोटो और सिग्नेचर को अपलोड करके फिर प्रिंट आउट लेने का जो समय होता है उसके लिए आपको 4 जुलाई तक का समय मिलेगा। और उसके बाद जो आपका करेक्शन करने का समय है वो 6/7/2023 से 8/7/2023 तक। तो मेनली आपको याद रखना है कि हमको जो अपना फॉर्म भरना है वह 6/7/2023 से लेकर के 30/6/2023 तक भर देना है। इसके बीच में आप फॉर्म भर दिए और अगर आपको कोई गलती हो जाती है तो फिर आपको इस डेट को याद रखना है कि 6/7/2023 से 8/7/2023 के बीच ही आपको उसको करेक्शन भी कर सकते हैं, राइट। तो करेक्शन में भी आप क्या क्या कर सकते हैं देख लीजिए। आप अपना नाम को नहीं सुधार सकते हैं, राइट, डेट ऑफ बर्थ को नहीं सुधार सकते हैं, ईमेल आईडी को नहीं सुधार सकते हैं, ठीक है, और फ़ोन नंबर को नहीं सुधार सकते हैं, ठीक है। इतने सारे चीज़ों को आपको करेक्शन करने का मौका नहीं देगा। इतने सारे चीज़ आपको इसी जब आप रजिस्ट्रेशन करेंगे उसी दौरान आप एकदम आश्वस्त हो लेंगे और पूरी तरह से एकदम होश हवास में इस, इस इन चार चीज़ों को भरेंगे। इसके अलावा अगर आप कुछ भी मिस्टेक करते हैं तो आप इस डेट में आकर के करेक्शन कर सकते हैं। करेक्शन में एक और चीज़ जो बार बार बताया जाता है, ठीक है, राइट, करेक्शन में एक और चीज़ होता है कि अगर आप एससी या एसटी कैंडिडेट हैं, सपोज कीजिए कि आपको पचास रुपये फीस लग रहा है, राइट, आपने पहले एससी एससी और एसटी का बन के आपने फॉर्म भर दिया, राइट, एससी एसटी बन के फॉर्म भर दिया, दिया आपने पचास रुपये। बाद में आपको जब ये करेक्शन करने का जब वक्त मिला तो आपने अपने कैटेगरी को ओबीसी या फिर जनरल में कन्वर्ट कर दिया। सपोज कीजिए कि उसका फीस है हंड्रेड रुपीज़, ठीक है। तो इस वक्त क्या हुआ कि आप कन्वर्ट कर दिए और आपने सिर्फ पचासी रुपये फीस को पे किया हुआ है, तो उस कैंडिडेट में आपकी एलिजिबिलिटी को समाप्त कर देगा, यानी कि आपका फॉर्म रिजेक्ट कर देगा, ठीक है। इसीलिए आप जब भी अपना कैटेगरी चेंज करते हैं तो उस उस कोटि में यानी उस कैटेगरी में अगर कोई फीस है तो उस फीस को आपको जमा करना होगा। जैसे दोनों का जो डिफरेंस फीस है वो पचास रुपये आपको एक्स्ट्रा यहाँ पे जमा करना होगा, तभी जाके आपका यहाँ पे फॉर्म एक्सेप्टेड किया जाएगा, राइट। तो ये इस चीज़ को आप विशेष ध्यान रखेंगे, इसके वजह से पिछले दिनों बहुत बार रिजेक्ट हो चुका है। एक मिनट जी दोस्तों, उसके बाद देखते हैं हम लोग फिजिकल और फिजिकल और मेजरमेंट, राइट। जो भी आपका फिजिकल टेस्ट लिया जाएगा, अब आप फॉर्म भर चुके हैं, फॉर्म आपने भर दिया, आप एलिजिबल हैं, फॉर्म भर दिए, सब कुछ कर दिए, लेकिन आपको ये नहीं पता है कि अब हमारा होगा क्या, राइट। तो चलिए देखिए उसमें क्या होता है कि सबसे पहले अगर आपको इस वैकेंसी में आना है तो सबसे पहले आपको ये सिलेक्शन प्रोसेस को जानना होगा। ये जो सिलेक्शन प्रोसेस है दोस्तों, देख लीजिए, इसमें सबसे पहला जो होगा वो आपका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट, यानी कि जो शारीरिक दक्षता परीक्षण होगा वो सबसे पहले लिया जाएगा, यानी आपको दौड़ कराया जाएगा, सबसे पहले दौड़ाया जाएगा, ठीक है। इस एग्जाम में मेनली दौड़ ही होता है, राइट। उसके बाद रिटर्न एग्जाम्स लिया जाएगा, जो इसमें सफल होंगे उसको रिटर्न एग्जाम में बैठाया जाएगा और जो रिटर्न एग्जाम में भी सफल हो जाएंगे उनका फिर मेडिकल टेस्ट लिया जाएगा। अब सवाल ये आती है कि यहाँ पे जो आदमी फेल या पास दोनों करते हैं, ठीक है, एक फेल करते हैं एक पास करते हैं, तो दोनों का अलग अलग लिस्ट बना के jssc डालेगी अपने साइट पे। आप उसको चेक कर सकते हैं कि मैं पास हूँ या फेल हूँ। फिर जो पास कैंडिडेट हैं उनको रिटर्न के लिए देंगे। अब इसमें से जो पास और फेल होंगे उसको वो यहाँ पर देंगे और उससे तीन गुना स्टूडेंट को यहाँ पे प्रीफर करेगी, राइट। उसके बाद मान मान के चलिए पाँच सौ तिरासी पद अगर मेरिट टेस्ट हुआ, डीवी हो गया, यानी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, इसके बाद का प्रोसेस है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपका हो गया और उस डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन तक यानी ज्वाइनिंग कराने तक अगर पाँच सौ तिरासी पद नहीं भरते हैं तो सेकंड मेरिट लिस्ट भी आ सकता है, उनका फिर से मेडिकल लेने के बाद उनको फिर से डीवी पर बुलाया जा सकता है। तो सेकंड मेरिट लिस्ट का भी यहाँ पे चर्चा इस वैकेंसी में किया गया है, आप नोटिफिकेशन में देखे होंगे। दोस्तों ये जो नोटिफिकेशन है ये आप हमारे Telegram group में जुड़ करके डाउनलोड कर सकते हैं, या तो फिर आप jssc के ऑफिशियल साइट से जाकर के डायरेक्ट इसको डाउनलोड कर सकते हैं, कोई इसमें दिक्कत नहीं है, राइट। आप सेकंड मेरिट लिस्ट का भी इसमें बात आता है। अब जो फिजिकल एफिशिएंटी एफिशिएंसी जो टेस्ट होगा उसमें मेल कैंडिडेट को, ठीक है, जो पुरुष वर्ग के कैंडिडेट होंगे उनको 10 किलोमीटर का रनिंग करना होगा एक, ठीक है, एक घंटे में, राइट। और जो फीमेल कैंडिडेट होंगे, जो फीमेल कैटेगरीज के, उनको 5 किलोमीटर का रनिंग करना होगा 40 मिनट्स में, राइट। कोई दिक्कत नहीं है। दौड़ है जो पुरुष के लिए वो 10 किलोमीटर दौड़ना है एक घंटे में और 40 मिनट में महिलाओं को पाँच किलोमीटर दौड़ना है। अब देखिए यहाँ पे हम लोग मेजरमेंट देख लेते हैं। तो मेजरमेंट में मिनिमम जो आपका हाइट होना चाहिए और मिनिमम जो चेस्ट होना चाहिए वो कैसा होना चाहिए, सभी कैटेगरी के लिए अलग अलग है क्राइटेरिया। देख लीजिए general and EWS economical weaker section, उनको जो हाइट होना चाहिए मिनिमम 160 सेंटीमीटर होना ही चाहिए और चेस्ट जो है उनका 81 सेंटीमीटर एक्सपेंड होना चाहिए, राइट। उसके बाद एससी एंड एसटी के लिए 155 सेंटीमीटर का हाइट होना चाहिए और 79 सेंटीमीटर इनका चेस्ट होना चाहिए। BC1 और BC2 इनके लिए 160 सेंटीमीटर, अभी तक मैं यहाँ बता रहा हूँ सबको फीमेल मेल के लिए बता रहा हूँ, ठीक है, पुरुष वर्ग के लिए बता रहा हूँ। 160 centimetre BC1 BC2 का भी हाइट होना चाहिए और जो चेस्ट होगा वो भी सीना जो होगा वो इक्यासी सेंटीमीटर का एक्सपेंड होना चाहिए। और फीमेल सभी कैटेगरी के फीमेल के लिए एक सौ एक सौ अड़तालीस सेंटीमीटर का हाइट होना चाहिए और इनका चेस्ट का माप तो नहीं किया जाता है, ठीक है। तो इतने सारे चीज़ हैं, यहाँ तक आप लोग सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में समझ गए। अब हम लोग जो रिटर्न एग्जामिनेशन के बारे में है उसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे दोस्तों। वीडियो थोड़ी लंबी हो जाती है, इसी वजह से मैंने छोटा वीडियो बनाने का कोशिश किया है, ठीक है। रिटर्न और मेडिकल को हम लोग नेक्स्ट एग्जाम में समझेंगे कि क्या क्या मेडिकल फिटनेस आपका पास होना चाहिए और रिटर्न एग्जामिनेशन में हम लोग सिलेबस को देखेंगे, कितने सारे पेपर होंगे, कितना आपको टाइम मिलेगा, वो सब चीज़ को हम लोग डिटेल्स में देखेंगे। हालांकि इसके बारे में मैंने ब्रीफली बता दिया है इससे पहले वाले वीडियो में, आप उसको देख सकते हैं, लेकिन अगर आपको डिटेल्स में चाहिए, ठीक है, जिसमें मैं इसको फुल्ली एक्सप्लेन करूंगा कि किस प्रकार से आपका रिटर्न एग्जामिनेशन की तैयारी होनी चाहिए, उसमें मैं बुक का भी बुक को भी प्रेफरेंस दूंगा, कौन से बुक को आप पढ़ना पढ़ने से आपका इस विज्ञापन में आपका जॉब लगने की संभावना है, खास करके नए स्टूडेंट को जिन्हें बुक में थोड़ी सी अभी जानकारी कम है, तो मैं उनको भी गाइड करूंगा। तो आप अगले वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को SUBSCRIBE करके नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि जो अगला वीडियो आएगा रिटर्न एग्जामिनेशन और मेडिकल टेस्ट का, उसका आपको नोटिफिकेशन तुरंत से मिल जाएगा। और मैं उसमें आपको डिटेल्स में बताऊंगा फिर से कि किस प्रकार से आपका मेडिकल और रिटर्न एग्जामिनेशन की आपको तैयारी करनी है। फिलहाल आपको जो है फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट की तैयारी करनी है आज से, अभी से, ठीक है। आप चाहें तो अभी से दौड़ना स्टार्ट कर दीजिए दोस्तों, क्योंकि जो डेट जो होता है फिजिकल एफिशिएंसी का वो क्लोज डेट देने का चांसेस है, राइट। क्योंकि यह वैकेंसी आप जानते हैं कि रद्द होने के बाद दोबारा आया हुआ है, तो हो सकता है क्लोज डेट मिल जाए, इसके बाद इस डेट के बाद क्लोज डेट मिल जाए, तो उस कंडीशन में आपको तैयारी करने का चांसेस कम मिलेगा, ठीक है। और उस अगला वीडियो में दोस्तों हम लोग दस किलोमीटर दौड़ने का आ, कुछ ट्रिक्स को भी देंगे, कुछ ट्रिक्स को भी बताऊँगा। तो टेन किलोमीटर जो पुरुष वर्ग है और फाइव किलोमीटर जो महिला वर्ग के लिए है, उसको भी उसको भी आपको तैयारी करते रहना है। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं आपसे एक फिर से एक नए प्रकार से एक नए जानकारी के साथ। तब तक से आपको फिर से जय हिंद दोस्तों।